हाई फ्रेंद्स मैं हूँ पाइल वल्कम तो मैं चानल स्प्रिद्माई गाइड आज मैं 6 अलग पैटर्न के हैंड स्टीच इस दिखाऊंगी बहुत ही सिंपिल सा एक फ्लावर पॉट थीम है उसमें एक एक स्टीच करके दिखाती हो यहां पे दो पैटर्न का बास्किट स्ट स्टीच और एक अलग स्टीच मिलाकर एक बास्केट बनाई हो होफुली आप लोग को यह कॉंसेप्ट पसंदाए तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं देखिए इस स्टीच में धागा जो है उसका एक लूप बनाके नीडिल में डालना पड़ता है तो आप डोनों हाथ का यूज़ आप कर सकते हो जो आपको कमफुटेबल लगे लेकिन ध्यान रहे अगर लेफ हैंड से नीडिल में लूप डालना हो तो एक स्मॉल ई जैसे अलफ़ाबिट बने देखिए अब मैं दिखा रही हूँ आपको और अगर राइट हैंड से बना रहे हो तो नाइन बन बनाते हुए सेम स्टीच कर सकते हो अब राइट हैंड से बना रहे हो सेम स्टीच के अंदर सिर्फ लूप बनाते वग एक जगा नाइन बनाना है बस थोड़ा ट्रीकी है लेकिन बहुत सिंपल है हुआ है हुआ है झाल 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 अप्टेट को को और नटेनेट जो लाइन है उसमें से गुजारना है एक लाइन के अंदर से गुजारना है तो नेक्स्ट लाइन के ऊपर से गुजारना है ऐसे सिर्फ वीपिंग की मदद से लाइन रो करना है एक इस विपिंग का प्रोसेस पूरा उल्टा जाएगा जैसे कि एक स्टीच लाइन के नीचे से नीडिल गुजारना है तो उपर के स्टीच लाइन का उपर से नीडिल को गुजारना है ऐसे ही विपिंग प्रोसेस के मदद से पूरा वास्टिट का जो लाइन है उसको फिल कर ले झाल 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 तो फ्रेंस आज की वीडियो अगर आपको पसंद आए तो उस वीडियो को लाइक और शेयर करना और मेरी चैनल को ज़रू ही सब्सक्राइब करना बाई